नमस्कार दोस्तों, आप सबको ममता की ज़िंदगी में प्यार और ममता भरी स्वागत है। मैं हूं ममता शंकरी। गुड मॉर्निंग। आज सुबह का नाश्ता बना रही हूं, तो साथ ही साथ आपको भी दिखा रही हूं मैं क्या क्या बना रही हूं। मैं आज गेहूं का दोसे बना रही हूँ। जो पहले एक वीडियो अपलोड कर चुकी थी गेहूं का दोसे, वो उड़द दाल के साथ बना रही थी। अभी सिर्फ गेहूं का दोसे बना रही हूँ, सिर्फ गेहूं है। गेहूं को भिगो के रखी हूँ। गेहूं तो आपको पता है, आप लोग खाते हो, तो पूरा साबुत गेहूं है, आटा नहीं है। गेहूं का भिगो के उसको पीसना, भिगो के रखी हूँ कल रात को, आज भीग गया, ये धो के रखी हूँ। पीस के ऐसे दोसे बनाऊँगी। पीसूँगी तो ऐसे हो जाता है गेहूँ पीसने से, भिगो के पीसने से, क्योंकि उसमें धागा जैसे एक स्ट्रक्चर आ जाता है, टेक्सचर। देखिए ये उसमें फाइबर का ये मात्रा ज़्यादा है ना, तो वो आ जाता है। अगर आप आटे से बनाओगे तो ये चीज़ नहीं आता है, तो Dosa दोसे नहीं बना सकते हैं आप। इसलिए दोसे बनाने के लिए पूरा गेहूं को पीसने से ही बन सकता है, नहीं तो नहीं बनता है। मतलब आटे से बनने से बिल्कुल अच्छा नहीं लगता, उसको फैलाना मुश्किल होता है, क्योंकि वो जो फाइबर जैसे ये जो धागा जैसे टेक्सचर नहीं है ना उसमें, पाउडर बनाने से, आटा बनाने से वो चला जाता है, उससे नहीं हो पाता है। आप चाहे तो देख लीजिएगा, आटे से बना के देख लीजिएगा, पीस के बना के देख लीजिएगा, फ़र्क है और टेस्ट में भी फ़र्क है। तो पीस के बनाने से बहुत अच्छा होता है, टेस्ट भी होता है। ये शुगर वालों का, ब्लड शुगर रहने वाला जो डायबिटीज़ पेशेंट्स है ना, ये सब ये खा सकते हैं। चावल इतना अच्छा नहीं है ना, कार्बोहाइड्रेट्स ज़्यादा है, इसमें भी है लेकिन कम है, फिर भी शरीर में कम लेता है, इसलिए गेहूँ अच्छा होता है डायबिटीज़ वालों का चावल से। तो ये सब खा सकते हैं हम लोग, वैसे भी खाते हैं, डायबिटीज़ नहीं है तो भी एक वैरायटी हो जाता है। ये लोहे के तवे में आज बना रही हूँ, नहीं तो हमेशा मैं लोहे के तवे में नहीं बना रही हूँ। ये देखिए ऐसे फैलाना है, एक करची डाल के फैलाना मुश्किल होता है, वो जो धागे का जैसे स्ट्रक्चर है ना, इसीलिए। देखिए नॉर्मली दोसे जैसे नहीं फैला सकते, मुश्किल होता है, थोड़ा मेहनत से फैलाना पड़ता है। जितना पतला चाहिए उतना पतला हो जाता है। पानी थोड़ा कम डालना चाहिए बैटर को, पानी ज़्यादा डालने से इतना पतला नहीं होगा। ये पानी कम डालने से देखिए कितना अच्छे से पतला सा आ गया ये। ये लोहे के तवे में बनाने से ना कड़क दोसे बन जाता है, कड़क दोसे खाने में अच्छा लगता है, लेकिन तवा थोड़ा ख़राब हो जाता है। गेहूँ, सूजी ये सब का दोसे हम लोहे के तवे में बनाएंगे तो वो बाद में चावल वाला उठता नहीं है, मतलब उससे चिपक जाता है तवे में, जल्द उठता नहीं है, तवा थोड़ा सा ख़राब जैसे हो जाता है। इसीलिए मैं हमेशा नॉन स्टिक में बनाती हूँ गेहूँ वाला। आज बस इसमें बनाई वो कड़क वाला दोसे के लिए। देखिए कितना कड़क बन गया, और भी कड़क बन सकता है वो।
देखिए, इसको उल्टा ज़्यादा पतला है तो उल्टा डालने का ज़रूरत नहीं है, नहीं तो डाल सकते हैं। हम कोई भी दोसे में ऐसे ऊपर से तेल वेल नहीं डालते हैं, चाहे तो डाल सकते हैं आप, हम नहीं डालते हैं, हम बस ऐसे ही कर रहे हैं। डालने से भी चलेगा, आपको अच्छा लगता है तो ऊपर से तेल या घी डाल सकते हैं, ऐसे नहीं है, डालने से भी चलेगा। देखिए कितना अच्छा बन गया दोसे, पतला सा dosa. ये तो नरम बन गया हूँ क्योंकि वो थोड़ा सा पानी भी है और ज़्यादा देर तक नहीं रखी हूँ मैं, ज़्यादा देर में रखी हूँ तो नरम बन जाता, देर रखे हूँ तो कड़क हो जाता है, जल्दी निकलने से नरम बन जाता है। ये इसीलिए मैं ये आ, क्या चावल का दोसे उठता नहीं है, बाद में चिपकता है, इसीलिए मैं इसमें नहीं बनाती। धोने के बाद भी एक दो दोसे ख़राब हो जाता है, इसीलिए। और हमेशा बनाऊंगी तो फिर हमेशा ख़राब होता है, इसीलिए मैं इसमें बहुत कम बनाती हूँ। सूजी का भी नहीं बनाती हूँ इसमें, ये दोनों बनाने से ख़राब हो जाते हैं। आज तो बना रही हूँ बस। ठीक है, इसे पतले से फैलाना है। ये ब्लड शुगर वाला मतलब डायबिटीज़ पेशेंट्स होते हैं ना, वो लोग गेहूं का क्या खाना है क्या खाना है, हमारे यहाँ रोज़ रोटी नहीं खाएंगे, मतलब आदत नहीं है ना इतना, मतलब तंग आ जाता है रोज़ बनाएंगे तो। ये देखिए एक्स्ट्रा है तो इसे निकाल के निकाल सकते हैं आप पतला करके। और रोज़ बनाएंगे तो उनको अच्छा नहीं लगा, इसलिए गेहूं का वैरायटी बनाना पड़ेगा ना, तब तो ये बनाएंगे। वैसे भी डायबिटीज़ नहीं है तो भी बनाते हैं हम लोग, कुछ वैरायटी हो जाएगा ना नाश्ते नाश्ते के लिए। एक ही चीज़ कैसे बनाएंगे। ये देखिए ये चीज़ है ना बहुत अच्छा लगता है इसके लिए तो देखिए कड़क कड़क हो जाता है वो कड़क वाला चीज़ अच्छा लगता है, बच्चे बहुत अच्छे से खाते हैं पसंद से। कोई भी चटनी के साथ, सांभर के साथ, या आप मीठा खाते हैं तो गुड़ के साथ, शहद के साथ, कुछ चीज़ के भी dosa खा सकते हैं। ये देखिए ये उधर साइड में रह, रह जाता है ना, वो कड़क बन जाता है। इसके लिए झगड़ा होता है हमारे घर में भाई बहन को, मुझे चाहिए मुझे चाहिए करके। दोनों देखिए कितना कड़क बन जाता है वो, वो अच्छा लगता है खाने में, तो झगड़ा करते हैं दोनों, मुझे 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 करके।
मैं आज गेहूं के साथ चावल का भी नीर दोसे बना रही हूँ। मुझे, मेरे बेटी को गेहूं के दोसे अच्छा नहीं लगते, बेटे और बेटे को, उन लोगों को तो चावल का बना रही हूँ। मेरे हस्बैंड को चावल का नीर दोसे पसंद नहीं है, इसलिए उनके लिए ये गेहूँ का दोसे तो अलग अलग बन जाता है। तो दोनों साथ में पीसी हूँ, मतलब गेहूँ पीसी हूँ, चावल पीस के बाद में गेहूँ पीसी हूँ मैं ग्राइंडर में। अभी चावल का dosa बनाएंगे, ऐसे बन गए देखिए दोसे, अच्छा बन जाता है। गरम गरम है तो कड़क रहता है, बाद में नरम हो जाता है। ये वाला साइड वाला खाने के लिए तैयार रहेंगे अभी बच्चे। ये बहुत अच्छा बन जाता है कड़क खाने के लिए, अच्छा लगता है। तो अभी चावल का बनाऊंगी मैं दोसे। तो बेटे के लिए चावल वाला वो नीर दोसे बहुत पसंद है, वो उसके लिए उसको भी कड़क बना के खाता है। वो कड़क थोड़ी देर रखने से वो कड़क हो जाता है तो अच्छा लगता है, वो भी खाएगा। नीर दोसे कैसे बनाना है उसका रेसिपी तो मैं पहले बार अपलोड कर चुकी हूँ, आप देख लीजिएगा मेरे चैनल पे, नहीं देखे तो प्लेलिस्ट भी है, दोसे वाला प्लेलिस्ट भी है, देख लीजिए एक बार। तो चावल वाला दोसे है ये नीर दोसे। देखिए ये उठेगा नहीं अभी, गेहूं का बनाई हूँ ना तो ख़राब हो रहा है तवा, लोहे का तवे में। देखिए अभी उठने के लिए नखरा कर रहा है, देख देखने में ही पता चलता है, साइड नहीं छूटा। देखिए ये तो साइड साइड छूट जाता है। जितना भी आराम से करो, धीरे से करो, फिर भी वो उठेगा नहीं, अभी नखरा करेगा। देखिए टूट गया। अच्छा dosa नहीं बनता है, नहीं तो पहले आप देखे होंगे, पहले वाला वीडियो देख लीजिए, मेरा नीर दोसे का वीडियो अपलोड कर चुकी हूँ मैं, उसमें कितना अच्छे से उठ गया था। देखिए कट गया, दो दो हो गया। अच्छा नहीं बनेगा अभी, दो चार दोसे ख़राब हो जाएगा, फिर थोड़ा सा उठेगा, तो थोड़ा ज़्यादा देर तक रखे कड़क बना के, नहीं तो नहीं उठेगा, चिपक जाएगा। तो अभी धो के फिर उसके बाद तेल वेल लगा के रखूँगी, तब ठीक हो जाएगा ये, नहीं तो नहीं उठेगा। इसीलिए मैं नहीं बनाती हूँ। अब रोज़ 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 बनाऊंगी गेहूं का, मतलब हमेशा बनाते रहूँगी तो परमानेंट के लिए ख़राब हो जाएगा, फिर ये चावल वाला उठता नहीं है उसमें। लेकिन टेस्ट टेस्टी तो ये लोहे के तवे में ही बनता है। फिर भी मैं तवे गेहूं और सूजी का नॉन स्टिक में बनाती हूँ सिर्फ इसको। ये नीर दोसे बनाने में ना जितना भी एक्सपीरियंसड हो, ये स्टोव में गिरना तो है ही, गिर जाता है ऐसे, मतलब वो चिड़क चिड़क जाता है, मतलब बाहर आ जाता है। पतला है ना, पतला पानी जैसा रहता है ना, उसमें डालने से बाहर सब गिर जाता है, बाद में साफ़ करना पड़ता है। आप इसको देख के ये क्या कर रही है, गंदा है, ये साफ़ नहीं है, मेसी है, ये सब मत सोचिएगा, हर एक हर घर में होता है ये। दोसे बनाने में, ये वाला दोसे खासकर नीर दोसे बनाने में ये साइड में ऐसे हो ही जाता है।
अब जितना भी एक्सपीरियंसड हो, अभी मैं इतनी सालों से ट्वेंटी सेवन ईयर्स से बना रही हूँ, ये तो बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस है इसमें मुझे, तो फिर भी हो जाता है। मुझे तो मैं शादी से पहले भी ये बनाती थी, मुझे ये खाने में भी पसंद है, बनाने में भी पसंद है नीर दोसे, इसलिए जितना भी मुश्किल हो फिर भी बनाती हूँ मैं। मुझे बनाना बहुत अच्छा, ये अच्छा भी लगता है खाने में भी। मैं तो सिर्फ नारियल के तेल के साथ खाती थी। अभी देखिए थोड़ी देर एक्स्ट्रा दो ज़्यादा टाइम रखी थी तो कड़क हो गया। देखिए अभी उठने लगा, देखिए कड़क होने से उठ जाता है, मतलब थोड़ी देर रखने से अभी उठ गया। दो तीन दोसे ख़राब हो गया उसमें, ख़राब होने से भी खाते हैं हम लोग, वो पक जाता है ना, किस लिए फेंकना है। शेप नहीं है बस, टेस्ट के लिए कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लगाते ये साफ़ करना एक काम हो जाता है नीर दोसे बनाने में, लेकिन ये स्टील स्टव है तो ज़्यादा मुश्किल नहीं है, थोड़ा सा पानी छिड़क लीजिएगा तो वो उठ जाता है, मतलब निकालना में फिर पोछे से पोंछने से अच्छे से चला जाता है, साफ़ हो जाता है। स्टील स्टव कोई प्रॉब्लम नहीं है। अभी लकड़ी वाला चूल्हा, मिट्टी वाला चूल्हा है तो थोड़ा सा मुश्किल होता है उसको निकालना। अब मैं वीडियो बंद करती हूँ, आप भी बना के देख लीजिए। गेहूँ वाला दोसे तो आप बना सकते हैं, गेहूँ आप लोग खाने वाले हो, खाते हो, आपका आपका ही ये है धान है वो, मतलब जो खाने वाला चीज़ है, आप लोग जो ज़्यादा खाते हैं गेहूँ, तो बना के देख लीजिएगा। अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू.